एक बहुती साई लरका एक साई लरकी से मिलती है जो उस से दस गुनाज्जाधा साई होती है। सब्सक्राइब करेंगे लेकिन आहरन एक लिए जाने के बारे में कहते हैं तो तब राइदो सोचता है सब्सक्राइब करेंगे तो तब राइदो वापस कुछ प्लैन करके आने के बारे में सोचता है लेकिन जब बाहर निकलने की कोशिस करता है तब वह अकेले ही बाहर निकाला जाता है और आहरन सबके ऊपर सर्फ करने लगती है जिसके बाद बोस्व परॉपनर के पास जाके फिर से कुछ को नहीं देती है तो फिर वो बस एक बन लेके और के राइदो पास आ जाती है लेकिन उसे देखके नहीं लगता कि वो सिर्फ इससे सर्वाइब कर पाईगी तो राइदों से अपने लंच दे के उसे उसका बन ले लेता है पिर जब दोनों लंच करने जाने लगते है तब ही एक दौक आके आरन को उसकी लंच दे देती है तो फिर वो दोन आनके नहीं बलकि किँस्मों माहिर है फांस के लिए बिद Champions कर लेकिए और इस पार पहले बार से ज्यादा ठ्यान लेगा के अपना Hext लगाता लेकिन पूछता है कि जब उसने उसकी आखों में देखा था तब उसने कहीं और देखी थी तो तब आरेन कहती है कि वो इसलिए कि उससे देख रहा था तो उसे सरम आई थी जिसके बाद वो दोनों स्कूल से आने लगते हैं और यहां राइदो अपनी हार को अभी तक एकसेप्ट ही नहीं कर पाया अगले दिन क्लास में आरेन हमेशा की तरह सोने लगती है फिर जब उने साइंस क्लास के लिए अलग क्लास रूम में जाने कहा जाता है तब आरेन अपनी देख से उतने के लिए मोटिवेदी नहीं होती तो उसे देखके राइदो सोचता है कि हाँ इस उमर में ऐसा होता है जहाँ आप बिना किसे वज़े की ही क्लास मिस करने जाते हो लेकिन वो के दिये कि एसल में वो बहुत ही ताइम से बेटने के वज़े से थोरी ठक गई है तो फिर क्योंकि राइदो ने दिमन स्लेयर देखा था तो वो सिफ इंस्पैर होके आर एन को अपने पीत में बिठा के ही ले जाता है पिर जब क्लास सुरू होता है तब वो काफी अच्छी फील करती है लेकिन खतम होने के बाद वो फिर से आलची बन जाती है तो तब राइदो सुचता है कि अगर वो ऐसे ही रही तो वो स्कूल को कभी सोर ही नहीं पाएगी और सायथ उसे पूरी जिंदगी अपने पीत में ही लेके खूमना परे उसके बाद वो से क्लास में वापस ले जाता है जहाँ वो से पूसता है कि आज वो क्यों इतनी आलची बन रही है तो वो जबाद देती है कि असल में कल वो येसोस के रात पर सो नहीं पाए कि कल वो लांज के लिए क्या बनाएगी ताकि राइदो से फिनिस कर पाए क्योंकि पहले दिन का लंज वो खतम ही नहीं कर पाया था तो राइदो ये सुनके दिसाइड करता है कि वो उसे पूरी जिन्दगी अपनी पीत में ही लेके खूमेगा लेकिन फिर आहरेन वापस नॉर्मल हो जाती है जिसके बाद उन्हें आर्ट ग्लास में उनकी जो मर्जी उस आर्ट में काम करने का फ्रीदम दिया जाता है तो वो दोनों पहले दिसाइड करते है कि वो दोनों लेंस्कैप बनाएंगे और यहां भी राइदो अच्छा नहीं होता और आहरेन कुछ ज़्यादा ही बरी सी सोस लीती है चो देदलाइन के बाद ही खतम होगी तो बो दोनों इसे भी सोर के खुद की ड्रोइंग बनाने के बारे में सोसते हैं जहां राइदो अपनी ड्रोइंग को खतम करके आहरेन के जाता है जहां वो बस बेठी हुई है लेकिन जैसे ही वो से सूता है तब नीचे गिर जाती है तो यह देखके वो सोचता है कि उसने उसे मार दी है और अब यह बात न्यूस्पेपर में चप जाएगी जिसके बाद बोसके हार्ट बीट को चेक करके किसी से हेल्प पुलाने लगता है लेकिन तब आरेंग वहां आ जाती है जिसके बाद उसे पता सलता है कि यह बस उसकी एक लाइफ साइस डॉल है जो आरेंग ने उसके आर्ट क्लास के लिए बनाई थी और यह बागे में काफी अच्छी होती है अगले दिन लंज के ताइम उनकी होम रूम टीचर और रुम Äंच लवर टीचिरप मिस्तो बरू रूप में लंज करने सले जाते है जला वो को अपने लंज को शीयर करने लगते हैं और तब वहां आर्यान और राइड़ो आ जाती है मिस्तो बरू सौक हो जाती है क्योंकि वह उन दोनों की चैमिस्टी की वेन होती है जबकि उ उसने इसके लिए तैयारी नहीं की थी फिर राइदो और आहरेन मिच्चुरी को पकड़ लेते हैं तो उसे देखके तीशर सोचती है कि सायद वो से चिपक के बैठनी वाली है लेकिन वो तो उससे काफी दूर बेठती है तो इसे देखके उसे कुछ भी समझ नहीं आती तो उ हन देखके टीशर किसी तरह से अपने आपको कंट्रोल कर लेती है लेकिन जैसे ही वो उन तीनों की के मिस्ट्री को देखती है तो वो आफ के सीद्या तो देखके नाख से खुन निकलाती है आघाते हैं जिसके बाद वो सुबह जाके देखती है कि होम रूम तीसर उसके साथ होती है तो वो से कह दिये कि कल रात उसके हालत को जादा ही खराब हो गए थी इसके वज़े से वो यहाँ आई और फिर यहाँ सकूल khatm works राइदो और आहरेन को उसके दोस फेस्टिबल में जाने के लिए बुलाते हैं जहाँ आहरेन मिचुर को भी आपने साथ जाने के लिए बुला लेती है उसके बात सभी फेस्टिबल में सेल जाते है जहां लरकिया की मोनों में काफि अच्छी लगत पिर जब गेम खिलने जाते है तब वह वापस आके राइदों को कहीती है कि उसने अपने पैसे कश्टम कर दी है तो उसके बाद राइदों खुच जाता है और वह पिर आते ही वह उन तीनों को देख लिती जिसे देखके वो पिरशी अपने आप से कोंट्रोल खो दीती है और फिर फेरवर्क सुरू होने वाले होते हैं लेकिन तभी रैदो देखता है कि जिससे वो पकर रहा था वो असल में आरण नहीं है तब वो सोचा है कि आरेन खो गई है लेकिन जब मिच्छुरी को देखता है तब वो भी नहीं होती उसके बाद आरेन देखती है कि जिससे वो पकर रही थी वो असल में खाने की सीज है तो तब बो दोनों समझ आते है कि वो दोनों ही खो गए है जिसके बाद राइदों 136 बच्ची को अपने फादर से मिला के सोचता है कि सलो अप आरेन को धुंते है ल और तभी फारवर्क शुरू हो जाता है और क्योंकि आरेन थोरी चोती होती है तो वो कुछ भी नहीं देख पाती तो राइदो उसे अपने साथ उपर उठा लीती है जिसके लिए वो से थैंक्स कहती है क्योंकि उसकी हाइद कम होने के वज़े से वो हमेशा दूसरों की पीसे रह के कुछ भी नहीं देख पाती लेकिन अब वो उसके वज़े से देख पाती है फिर वो उसकी सेंजल को ठीक करके अपने साथ जाने बुलाता है जहां आरेन थोरी सरमा जाती है और फिर उसके हाथ में पकरके वापस सलनी लगती है अगले दिन फिर जब राइदो स्कूल आता है तब वो þूGUारा बीमार मैशूस करने लगता है फिर जब अहरान आती है असरीदो बीमार होने की बज़े से कफी होग होगता है तो उसे देखके अपनि होस्त खोदेती है फ्यर जब सर Something के नीशे गिर जाता है तो तो आ भी को कहता है कि वो खर जाने वाला है और लाती ही वो अपनी देखता है जिसके आगे यह सर्माज आती है और उसे अपने रूम में जाने कहती है और बो ऐसे हुद yeni देखके disappoint हो जाते है, और फिर वो देखता है कि आसểm ição नहीं आई देने और जब यो जाने लगता है तब पुरास्ति मही आरेन को देख लेता है लेकिन जैसे हो उसके पास आता है तब वो देखता है कि ये तो आरेन ऐन की बरी फर्जन है और चब वो एक SOT को TRY करने लगती है तब वो से देख के सोचता है कि साइद वो FUSER से TRAVEL करके यहां आई है तो वो से करने लगता है और तब ही वो उसके पास आके पूछ दिया है कि वो कौन है तो तब वो थोड़ा हैरानों के पूछता है कि क्या वो आहरेन नहीं है ये कहते ही वो समझ जाती है कि वो कौन है जिसके बाद वो कहते है कि वो आहरेन की चोती बहन रीनू है वो उसके बारे में जानती है क्योंकि आहरेन ने उसे उसके बारे में पहले ही पताई है तो राइदो उसे ही नोच को देकर ले जाने देता है लेकिन ये सुनते ही वो तोरी गुसा हो जाती है और कहती है कि सायद उसे खुद चाके उसे देना चाहिए ये देखके वो सोचता है कि सायद उन दोनों का रिस्ता अच्छा नहीं है उसके बाद जब जाने निकलती है तब वो उसे पूसता है कि क्या उसे कुछ और भी लेना चाहिए तब वो उसे दिखाती है कि उसने बहुत सारे चीज़े ले ली है जिसके बाद वो उस समान को भी उसे ही ले जाने कहती है और फिर वो उसे गेम खिलाने ले जाती है जहाँ वो राइदो को कहती है कि आहरेन को ये डॉल चाहिए थी तब वो थोरी सरमाज आती है जिसके बाद वो वहाँ से सली जाती है कुछ देर बाद राइदो आहरन की घर पहुँच जाता है जहां वो उसे बो डॉल गिफ करता है और कहता है कि इस डॉल के बारे में असल में उसके बहुत सारे सीजे भी खरी दी है तो उसे देखके आरन उसे गले लगा के थेंक्स कहती है फिर वो सौपिंग बेक से एक मसली निकाल लेता है और तब रेनो उसे अंदर आने कहती है जिसके बाद वो दोनों मिलके एक साथ खाना बनाने लगते है और जब रेनो कहती है कि क्योंकि वो जानती है कि वो अपनी बेहन के साथ जादा दिन नहीं रहने वाली तब राय तो सोचता है कि सायद उससे कोई बिमारी होगी लेकिन असल में वो बरे होने के बारे में कहे रही थी जिसके बाद रियनू से पूशती है कि क्या वो और उसके बहन सिर्फ फ्रेंश है तब वो कहता है हाँ वो दोनों क्लास मेच चछा और अच्छे फ्रेंश भी है और पूछता है कि अगर वो बुरा लर्का होता तो वो क्या करती तब वो से नाइब दिखा के कहती है कि वो से नहीं सूरती तो उसके दर से वो वहाँ से सला जाता है जिसके बाद पो तीनों बहन मिलके दिनर करने लगते है और तब आरेन उसे पूछती है कि उन लोगों ने क्या क्या बात करी तो तब वो कहती है कि उन लोगों ने कुकिंग और उसके बारे में बात करी थी फिर आरेन उसे खाना बना है और फिर उसके साथ शौपिंग करने जाने बुलाती है फिर मॉल में जाके रहजों से पूझत आए कि क्या वह हमेसा अकेले ही करने आती है तब वह जबाद देती है नहीं आज क्योंकि उसकी बहन बिमार है तो अकेली आई है फिर वह दोनों को थून देगा लेकिन उसकी वालेट में भी एक भी रूपे नहीं होता तो अब कोई रास्ता नहीं है तो वो दोनु उसके वालेट को słuनने का प्लैन करते हैं लेकिन मौल से बाहर निकलते ही उनकी डौक रैम की वालेट को ले आता है और फिर रैम उसे पूछती है कि क्या वो और उसकी पहले ही आहरें वहाँ आ जाती है तो तब वो कहता है कि वो इसके बारे में उसे बात में कहीगा उसकी बात जब राइदो आहरें को उसकी नाम से बुलाता है तो कि अगर आप किसी को उसके फर्इस नाम से बुलाते हो तो इसका मतलब होता है कि आप बहुत ही लोग साथ आने के लिए घिन हमें नहीं आए हुðआ है तो uchar ficar के सकते नहीं पा रही थी जिसके बाद राइदो उसकी हेल्प करता है और उन्सों भी को उनकी होम रूम टीचर कार में ले जानी लगती है लेकिन उन्हें नहीं पता कि वो तो क्यों दृफ्ट की मेंबर है तो फिर वो उन्हें दृफ्ट मारके वहाँ ले जाती है वहाँ पहुस के वो सब तो खाना लानी ही भूल गई तो वो रोने लगती है जैसे देख कर राइदो कहता है कि उसे सिंधागरनी की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उसके पास और एक आजिया है जिसके बाद वहाँ कीपर को जा के पूसता है कि कि क्या वो लोग जंगल से खाना धून के ला सकते है तो वो उने permission देता है जिसके बाद राइदो उन सभी को खानक collect करने दे के खुड एक spear लेके मसली पकड़ने चला जाता है चाब वो एक pro की तरह मसली पर attack करता है लेकिन वो मसली उसे नहीं मिलता और तभी वहाँ मिच्चु की आ जाती है जिसके बाद वो कहती है कि वो उसकी मदद करने आई है तो तब वो उसे उसकी spear बांग लेती है तो तब वो सुचता है कि वो से use करना जाता था लेकिन तभी वो नोतिस करता है कि सायथ वो spear से उसे मार देनी वाली है क्योंकि वो उसकी फेवरेट दोस के साथ जुरेती है लेकिन ऐसा नहीं होता और वो से मसली पकड़ने में मदद करती है और यहां, RN भी मसली पकड़ने लगती है, तो उसके बाद, वो सभी खाना कलिक करके कीपर से पूढ़ता है, जो उन्हें कहता है कि, सारे सीजे हङगे की लाइक है, तो फिर वो सभी खास करके, वे आहरेन खाना बनाने के लिए रेडी हो जाती है जिसके बाद वो ने काफी अच्छी दिसेस बना देती है रात में वो सभी कुछ गेम खेलने लगते हैं जहां मिच्चु के बहुत ही जल्द सो जाती है लेकिन उनके दोस्त अभी थोड़े मस्ती के मूड में रहते हैं तो वो सभी एक साथ जंगल में खूमने लगते हैं और जैसे ही वो सभी थोड़े आगे बहुत जाते हैं तब वो दोनों उन दोनों को अकेले शोर के भाग जाते हैं और जब वो उन्हें पीछे देखता है तब वो वहाँ नहीं होते तो वो सोचते हैं कि वो लोक साइट उन्ह कुछ कहनी की कुछिस करती है लेकिन तभी वहां एक जान वर आ जाता है और वो जान और उनके ऊपर कूछ आता है और तब राइदो आहरेंड की आगे आता है लेकिन फिर वो देखता है कि वह तो असलमें उनकी दोग है जो उनका खाना लेकर आया है तो यह सब होने के बाद वो सब इतेंटियाए और फिर सब मिचुरी रात में जाग जाती है तब वो देखती है कि आरें तो अभी तक नहीं सोई जिसके बाद वो उसके पांच आके एक सीज पर एड़ियागी है वो कहती है कि वो ये सोस के सो नहीं पा रही कि वो राइदो को अपनी फिलिंग्स के बारे में कहनी जाती है लेकिन वो दरती है क्योंकि वो से अपनी दोस्ती रखनी जाती है लेकिन अगर वो से कही और फिर उनकी दोस्ती तूच जाये तब वो क्या करेगी तो तब मिच्चू की उसे advice देती है कि अगर उसकी जगा वो होती तो वो नहीं कहती लेकिन क्यूंकि वो वो है तो वो ये कह सकती है और वो जानती है कि ये काम करेगी जिसके बाद वो दोलों देखते हैं कि राइदो तो जागा हुआ है तो तब मिच्चू की उसे वो बात कह पहार रएदो कप नूदल सखाने लगता है और आरएन वहाँ आ जाती है तो वो भी उसे कप नूदल सेर करता है जिसके के निटी इसके बाद वो केहने की कोशिश स्थों करती है लेकिन वो थोरी सर्मा जाती है तो उसे देखे राइदो से कुछ कहता है जो हमें हावा के वज़े से सुनाइं ही नहीं देता और तब ही आहरेन उसे किस कर दीती है जिसके बाद वो सर्मा के वहां से भाग के सीधा तेंट में आके सोग जाती है इन सब के बाद सबी स्कूल आ जाते है और दोनों दोस्ते हैं कि उन दोन की 20 कल कुछ तो हुआ है फिर जब राइदो आता है तब वो नॉर्मल लगता है और फि के पाद वो उन सबी स्वीटर को खोल दीती है जिससे आहरेन भी कायब हो जाती है लेकिन वो असल में स्वीटर की नीचे जाके चुप जाती है और कहती है कि अब उसे फिर से थंद लगनी लगी है तो राइदो कहता है कि उसे पता है कि उन्हें क्या करना जाहिए तो दोनो दोस्त excited हो जाते हैं लेकिन वो दोनों romantic चीज़ें नहीं करते हैं बलकि running करते हैं आग जिराते हैं और कुछ spicy food dry करते हैं जिसे देखके दोनों थोड़े disappoint हो जाते हैं और तभी वहाँ मिच्चुकी भी आ जाती है जहां बोदोनों से कहते हैं कि उन्हें लगा था कि उनकी बी में सुचता है लेकिन जाने से पहले ही वहाँ आगे आ जाती है तो तब वह समझ जाता है कि यह का मुस्की है जिसके बाद वह से अंदर बुलाती है जहां उसने टेबल और चेर भी बनाई है फिर वह एक मेट की ड्रेस पहन के उसे order करने कहती है जहां वह कोफी और मीट और करता है अहरें उसे वही बना के गर्म गरम दे देती है फिर वो दोनों गरम-गरम कौफी पीने लगते है लेकिन वह लोग बहुत जादा देर नहीं रह सकते क्यूंकि स्कूल शुरू होने वाला है फिर स्कूल खतम हो जाता है तो आहरें कहती है कि उसके पास अभी थोरे जर्मा जाती है अगे दिन जब दोनों स्कूल आते हैं तब आहरेन अजीब तरह से सलने लगती है तो तब वो कहती है कि उसकी बॉड़ी थोरी स्टिफ हो गई है तो राइदो से नर्स ओफिस में ले आता है जहां नर्स नहीं होता तो वहीं उसे थोरी ट्रेच कर देने का दि तो तब आहरेन उसके ऊपर सर के उसकी मसाज करने लगती है और थोरी देर बाद राइदो को वही नीन आ जाता है लेकिन क्योंकि उनकी इक लास शूरू होने वाले है तो आहरेन उसे उठाने जाती है लेकिन वह नहीं उत्ता और तभी वह उसकी नस्दीक जाके उसे किस कर रैदो आहरेन को देखके समझ जाता है कि उसे भूग लगी है जिसके बाद वो सबी एक रेस्टूरेन में से ले जाते है फिर जब रैदो कुछ लेने जाता है तब उन दोनों दोस्त की बी स्टोरिक केमिस्ट्री बढ़ने लगती है उसके बाद वो सबी खर आज आते है और आहरें कुछ ज़्यादा ही त्राइ कर लेती है फिर वो कहती है कि उसके लिए उन्हें त्राइ करना काफी इंपोर्टन है यह सुनके रैदो सुचता है कि साइद वो कोई होटेल ताइकून है जिस वज़े से वो उन्हें त्राइ कर रही है लेकिन फिर वो कहती है कि असल में New Year Eve की डिनर को बनानी वाली है जिस बज़े से वो ने ट्राइ कर रही है फिर बो दोनों मॉल में बहुत सारे चीज़े करने लगते हैं लेकिन रैदो को अभी तक पता नहीं चला कि बो दोनों डेट में आए हैं लेकिन बो सोचता है कि जो भी हो जाए बो दोनों अपनी दिन क काफी अच्छे से बिताएंगे फिर वो सोती बच्ची उन्हें मिलती है जिसे राइदों ने फेस्टिबल की दिन उसकी फादर से मिलाया था और वो ने कहती है कि जिस तरह से बो यहां आये है और चीज़े कर रहे हैं इसे असल में देट कहते हैं यह सुनके आहरेन थोरी सर को हर भार पकर लेती है और लास में वह से माफ ही माथी है क्योंकि उसके साथ अप बूस देट करेंगे लेकिन वहां के उसके बारे में केरे ही ही है लेकिन उसे उन हथियारों से दरने नहीं वाली बलकि बोर्ट गेम पे शैलेंज करती है क्योंकि उसे पता है कि रैदों को मार्शल आर्ट नहीं आता तो दोनों गेम खेलना सुरू करने से पहले ही वो कहती है कि जो भी जीते होने के बाद अकेले ही स्कूल से जाने निकलती है और बाहर आती ही उसे हें मिच्चूरी की को कहती है कि इसलिए उसने उसे किस्क कर ली ठीए लेकन फिर उससे लगी कि उसने कुछ गरवर ठीए जिसके जबदे वापस बजेंกर आ गई भीद्यू और फिर आहरेन कहती है कि वो भी राइदो को लाइक करती है ये बात कहती ही दोनों दोस जारियों से निकल आते है जो उनकी बातों को सुन रहे थी और उन दोनों को मिलते हुए देख मिच्चुकी भी काफी खुश होती है क्योंकि वो उसकी अच्छी फ्रेंच हो है उसके बाद जब कुछ नॉर्मिल हो जाता है लेकिन कुछ दिन बाद जब स्कूल की चुती होती है तब राइदो आहरेन को एक साथ जाने बुलाता है तो तब वह कहती है कि आज उसे कुछ काम है quayके की प्राइक है यहाँ उसके पास जाके पूछता है कि क्या वो यह सब पहला भी मांगती है लेकिन राइदो कहता है कि कोई बात नहीं वह जो भी करें वह उसमें जरूर मदद करेंगा जिसके बाद बोदों अच्छे से केर करके फूल निकाल लेते हैं जहां राइदो उन्हें देखके कुछ सोचता है और आरेन सोचती है कि साइद उसे पता चल ग हाली है तभी हम देखते है मिस तूबरू को जिसका आज भी सर सकराने लगी है क्योंकि उस ताइम में जब वो दोनों कॉन्फेस कर रहे थे तब उन्हें यह सब करते हुए उसने देख ली थी जिसके बाद हम रूम तीचर आके उसे एक इंविटेशन दिखाती है और यहां गए है तो तब और राइदो उन फूलों के पास सली जाते हैं जा आरन कहती है कि जब उनका स्कूल शुरू हुआ था तब बहुत ही दरी हुई थी लेकिन जब से उसने उससे और बाकी दोस्तों से मिली तब से उसने बहुत ही अच्छी फील करने लगी जिसके बाद वो गल बलकि बाकी की लोग भी उसके साथ हैं तब बाकी सबी लोग वहाँ आ जाते हैं और फिर लास में राइदो कहता है कि अगले साल जो भी हो लेकिन वहाँ स्कूल के अलावा भी बहुत सारे लोग होंगे जो काफी अच्छे होंगे और उसने अभी तक उनसे नहीं मिली जब बोलोग उसे मिलेंगे तो बहुत सबी ज़रूर खुस होंगे तो यह सुनके आहरेन काफी अच्छी फील करती है और इसी रुमेंटिक माहौल में यह एनिमे खतम इस एनिमे का नाम है आहरेन इस इंदिजिब फैरिबल वीडियो पसंद आए है तो लाइक करो ऐसे वीडियो को क्लिक करो